तो भाई लोग 25 साल के बाद कैमरन भैया ने titanic का डूबने वाला सीन दोबारा यानी कि रिक्रिएट किया, ये जानने के लिए कि अगर Jack और रोज दोनों ही एक साथ में फ्लोटिंग बोर्ड पर चढ़ जाते तो क्या Jack बच पाता। क्योंकि गुरु 1997 से ही titanic की एंडिंग को लेकर आर्गुमेंट्स और कॉन्फ्लिक्ट चलते आ रहे हैं कि अगर रोज मैडम जो है अपने वो अपने Jack भाई को फ्लोटिंग बोर्ड पर खींच लेती तो अपना भाई बच जाता यार। इसी क्वेश्चन के आंसर के लिए James Cameron ने कुछ साइंटिस्ट और दो स्टंट पर्सन के साथ, जिनका बॉडी मास केट और लियो के वेट जितना ही था, उनके साथ सेम सीन रिक्रिएट किया, जहां दोनों स्टंट्स पर्सन को लो टेम्परेचर वाले पानी में सेंसर्स के साथ उतारा गया। आप जरा ये सोचो यार, इस बंदे ने हाइपोथर्मिया एक्सपर्ट्स को साथ में लेकर फॉरेंसिक एनालिसिस वगैरह करवाया, ये जवाब ढूंढने के लिए और जनता को यह बताने के लिए कि Jack बच सकता था या नहीं, क्योंकि 25 साल से लोग इसी में अटके हुए हैं कि रोज ने Jack को फ्लोटिंग बोर्ड पर चढ़ने क्यों नहीं दिया। दोनों मतलब ऐसे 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 करके साथ में लेटते तो दोनों बच जाते, लेकिन नहीं, लड़की को बचाना ही नहीं था भाई को। लड़की ना एक्चुअली नीचे उतर जाती, भाई को ऊपर चढ़ने देती अगर वो सच में इसको प्यार करती वगैरह वगैरह। खास करके ना ये सब valentine डे पर ज्यादा डिस्कस होता है, जिनके दिल टूट जाते हैं, दिल जले आशिकों को ऐसी एंडिंग वाली कहानियों के अंदर लड़की का ही फॉल्ट नजर आता है, समझ रहे हो। एनीवे, साइंटिफिक रिसर्च का रिजल्ट ये निकला कि ऐसा कोई तरीका नहीं था कि दोनों बच जाते, किसी एक को मरना ही था। उन्होंने हर तरीके की पॉसिबिलिटीज ट्राई करने के बाद ये नतीजा निकला। और जब एक इंटरव्यू के अंदर James Cameron को फिर से यही सवाल पूछा गया तो उन्होंने ये सब कुछ एक्सप्लेन किया और लास्ट में एक बहुत बड़ी बात कही, Jack needed to die in Titanic. क्योंकि ये जो कहानी है वो रोमियो और जूलियट की तरह है, ये कहानी लव और सेक्रीफाइस के बारे में है, मॉर्टेलिटी के बारे में है। तो कुल मिला के रोज भाभी बेवफा नहीं थी, रोज की वजह से अपने Jack भाई नहीं मरे हैं। तो आज से कोई रोज भाभी के ऊपर मीम या फिर जोक वोक नहीं मारेगा। बड़ी बात यह है, इस वीडियो बनाने का मकसद यह है कि इस बंदे का डेडिकेशन देखो यार, James Cameron 25 साल के बाद भी जनता का, अपने फैंस का कंफ्यूजन दूर करना, उनके सवालों का जवाब देना ये अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। और ऐसे करके जवाब नहीं दे दिया कि मेरे को ऐसा ही करना था, बस मेरी मर्जी तो मैंने ये उसको मार दिया, नहीं, प्रॉपर साइंटिफिक रिसर्च किया, लोगों के लिए अवेलेबल किया वीडियोस के थ्रू, प्रूफ के साथ कि देखो इतने सारी पॉसिबिलिटीज थी लेकिन ये काम नहीं करती, Jack को मरना ही था। What a dedication यार। वैसे आपको titanic की कैसी एंडिंग ज्यादा पसंद आती, Jack बच जाता तो ज्यादा अच्छा रहता या जो है वो मस्त है? कमेंट करके बताना। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। See you soon in next video, bye, take care and जय हिंद।